हलो स्टूडेंट्स मैंने हमेशा ये कोशिश की है कि पढ़ाई के साथ साथ हम लोग कुछ मॉटिवेशनल बातें करें और इसमें मैं हमेशा उन लोगों का उधारन देता रहा हूं जो हमारे लिए प्रिणा के स्रोत रहे हैं हमारे देश को आजाद करने में उनकी पहत्पू बोस जी के बारे में बात करना चाहूंगा बहुत सारी बाते हम इनके बारे में जानते हैं लेकिन इनके बारे में आज हम लोग कुछ बिशेश बाते करेंगे क्योंकि जब देश आजाद नहीं हुआ था हमारे देश में ही हमारे जो बहुत सारे नेता थे देश के अंदर ही सोच कितनी दूर की थी और इस आधार पर यह कहना बिल्कुल लाजमी होगा कि वो intellectual कितने थे, genius कितने थे, visionary कितने थे, कितने वड़े economist थे, bureaucracy की समझ उनकी कितनी अच्छी थी, social civics की उनको कितनी अच्छी समझ थी, कितने वड़े diplomat थे और geopolitical partnership की समझ उनको कितनी थी, वह दौर था second world war का और second world war में जर्मन, इटली और जापन एक साथ मिलकर मित्र देश के रुप में लड़ रहे थे, किसके खिलाफ अंग्रिजों खिलाफ, तो उन्होंने सोचा क्यों ना हम जर्मन जाकर उस समय के बहुत बड़े साथ हिटलर से मिलें और उसे मदद मागें, तो उसमें हिटलर से मिलना कोई معमूली आम बात नहीं थी, हिटलर के नाम से लोग डरते थे, उन्होंने ना केवल हिटलर से अपने intelligence के बल पे मिला, बलकि उससे influence करने में भी सफल रहे हैं, हिटलर इतना influence हुआ इनकी चुकि भारत से बहुत दूर है इसलिए प्रतक्ष रुप से जर्मन तो भारत की मदद नहीं कर सकता है लेकिन हाँ जापान उसका मित्र देश है और जापान से वो कहेंगे कि वो आपकी मदद करें और इसलिए उसने अपनी प्राइवेट पंडुबी उनको दी जो पानी के उ सकता था और चार हजार युद बंदियों को भी सुवाव चंद बोहुत जी को सौंप देता है इस तरह से उसकी मदद उनकी मदद वो करता है इस तरह से पनडुबी से वो कहां पहुंचते हैं सुमात्रा उसमें जापान के कबजे में था आज यह इंडोनेसिया के पास है औ और सुमात्रा पहुंचकर वो प्लेन से टोक्यो पहुंचते हैं जापान और जापान जब पहुंचते हैं तो वहां के प्राइमिनिस्टर को भी इंफ्लॉएंस करने में सफल होते हैं उस समय उन्हें पता हो जाता है कि जापान एसिया में अपना वर्चस वह स्थापित करना और इसलिए उन्होंने ये कहा कि अगर आप एसिया में वर्चस वह अपना स्थापित करना चाहते हैं तो बाहर के गोरों को आपको भगाना पड़ेगा साथ ही वो जापनीज प्राइमिस्टर को ये समझाने में भी सफल होते हैं कि आपका देश बहुत धर्मावलंबी को मानता है और भगवान बुद्ध की करमस्थली भारत रही है इसलिए हम लोग मिलकर काम कर सकते हैं और इसके लिए जापान के प्राइमिस्टर इतने 45,000 soldiers थे जिसमें 45,000 soldiers जो इंडियन थे उन्होंने planning बनाई कि हिंदी अंग्रेजी और टैमिल में जो इंडियन हमारे जो soldiers हैं उनके परची बटवाएं जिसमें हम ये संदेश बिजें उन्हें कि तुम अंग्रेजों का साथ दे रहे हो जबकि अंग्रेज भारत को गुलाम मना के रखखा हुआ और इसका असर होता है वहाँ से अधिकान soldier जो है इसका बीद्रोः कर देते और इस तरह से देखते देखते सिंगापूर बिटिस के कब्जे से निकल जाता है वहाँ जापनियों का अधिकार हो जाता है जब जापनीज उह अधिकार कर लेते हैं तो जा होसते थे भारत को आजाद कराने के लिए ऐसे लोगों का समुह बना रहे थे और यहीं पर आजाद हिंद फॉज का गठन होता है